दोस्तों आपसे नए प्रड़क्स की अन्बॉक्सिंग तो कई देखी होंगी लेकिन आज हम आपको पहली बार एक बहुत पुरानी चीज की अन्बॉक्सिंग दिखाने वाले हैं और वो पुरानी चीज है यह हमारा घर का पुराना रिपोर्ट एक Old Indian remote दोस्तों इंडिया में remote कितने कितने साल काम करता है यह आज आप पहली बार देखेंगे देखें इसके लिए हम आपके लिए लेकर आया है यह कई साल पुराना हमारा remote जो धक्के खाकर नीचे गिर कर भी काम करता जा रहा है देखें यह है हमारा remote ये देखियає आप इसको रिमोट को ध्यान से देखिये ये रिमोट यहां से भी Really और यहां से भी रभट से बना है कुल मिलाकर आप कॉंट करें गी तो एंग लगे है और अगर आप इसके साइट पर देखेंगे तो यहां से बेहतरी इसलेट अब अपया है यह खास तरह की सैलो टेप होती है जो कि इस रिमोट के लिए बनी होती है यह एक दो तीन चार चार सैलो टेप इसके यहां लगी है एक दो तीन चार यह सैलो टेप इसको एक मजबूती दे देती है मजबूती प्रदान करती है यह सैलो टेप और अब आपको दिखाता हूं कि यहे रिमोट कितनी बार नीचे गिर कर इसकी इना आगर आप इसकी हड़़ी पसली सब तूट चुकी और यह हड़ी फली तूटने के कारण इसकी कितना फ्लेक्सिबल हो गया यह यह झिदें completely कर सकता यह पूरा अब आप स्केर कर आप इसको किस्षकी स्पाइं серьिंग div स्पाइण है यह भी जगा जगा से टूट रखिये यहां के सटने के बावमउत काम कर रहा है और आप आम सोचेंगेे इसके यहां साइब एकदम जो फ्रेंट है यहां पर और इसके बैग पर यह छेद है लेकिन यह छेद नहीं है यह हमने इसको वेंटिलेशन इसकी बना रखिए ताकि यह रिमोट गरम ना हो क्योंकि लोग गुस्ते में आकर रिमोट को फैंक देते हैं और रिमोट खुद भी हो जाता है लोगों के गुस्ते के कारण यह रिमोट हमेशा ठड़र है इसके लिए हमने यहां पर इसको वेंटिलेशन दे दिया है यह ध्यान से देखिए यह सारा वेंटिलेशन है इससे रिमोट कभी भी गरम नहीं होता है और अब देखिए आप सोच रहोंगे कि इतना काम नहीं करेगा तो आप इसको दो तीन बार ऐसे जोज जो से हाथ को बारना होता है अब देखिए यह काम करेगा यह चलिया देखा अपने यह चलिया